कोविड के बारे में किसी को भी 100% नॉलेज नहीं है, चाहे वो कितना बड़ा वैज्ञानिक हो, चाहे कितना बड़ा डॉक्टर हो, चाहे कोई भी किसी भी फील्ड में काम करने वाला पर्सन हो, चाहे कितना भी रिसर्च ओरिएंटेड पर्सन हो। सेकेंड वेव जी भी जब हिंदुस्तान में आई थी तो लोगों का ये था कि हिंदुस्तान में सेकेंड वेव नहीं आएगी, लेकिन हमारे यहाँ पर भी सेकेंड वेव आएगी। ये जो भी बातें कही जा रही है वो जो पुराना 1919 में जो स्पेनिश फ्लू आया था उसी बेसिस पे था। उस टाइम में जब फर्स्ट वेव आई थी तो बहुत लंबे टाइम तक चली थी, सेकेंड वेव आई थी तो वो एक सुनामी की तरह आई थी और thirdwave माइल्ड हुई थी। इसी तरह से हमारे हिंदुस्तान में भी मुझे लग रहा है कि जो फर्स्ट वेव थी वो बहुत लंबे टाइम तक लगभग 9 महीना एक साल चली थी, सेकेंड वेव 1 से 1.5 महीना चली, सुनामी की तरह आई, सुनामी की तरह चली भी गई, लेकिन जो लोग चपेटे में आए वो बुरी तरह से चपेटे में आए। मुझे लगता है जो thirdwave चाहे जो भी वेरिएंट हो, चाहे वो डेल्टा हो, डेल्टा प्लस वेरिएंट हो, कोई भी वेरिएंट का होगा, ये मेरा अपना पर्सनल ओपिनियन है। अगर हम प्रॉपर प्रिकॉशंस रखेंगे, अगर हमारे यहाँ पे timely vaccination होगा तो thirdwave हमारा ज़्यादा नुकसान नहीं करेगा। अब तक जो डेटाज आ रहे हैं उस डेटा के हिसाब से चाहे वो यूके या यूएस, यस वहाँ पे thirdwave आ चुकी है। यूके, यूएस, यूरोपियन कंट्रीज से हम लोग हमेशा 3 महीना पीछे चल रहे थे। वहाँ पे फर्स्ट वेव का टाइम हो चाहे सेकंड वेव का टाइम हो, वहाँ 3 महीना हुआ और उसके बाद में हमारे यहाँ पे वेव आना शुरू हुआ। एग्जैक्टली उसके बाद thirdwave हमारे यहाँ पर भी आ सकती है। एक ही चीज़ है जिसमें हम उनसे आगे चल रहे हैं, वो है वैक्सीनेशन प्रोग्राम। अगर हमारा वैक्सीनेशन अच्छा रहा तो thirdwave आएगी, यस लोग इन्फेक्ट भी होंगे, लेकिन हॉस्पिटलाइजेशन या पेशेंट को भर्ती करने की ज़रूरत मुझे लगता है बहुत ही मिनिमल, बहुत कम रहेगी। इसलिए timely vaccination बहुत ज़रूरी है। लोगों को जब जिसका टर्न जैसे आता है जाकर के वैक्सीनेशन करवाना चाहिए। वैक्सीन को लेकर के किसी तरह की कोई हेजिटेंसी, कोई मन में डर, कोई मन में शंका, कोई मन में अपवाद बिल्कुल नहीं रखना चाहिए। डॉक्टर या मेडिकल फैकल्टी से रिलेटेड कोई भी खबरें देखने के लिए आप लोग देखते रहिए DOCTORS TIMES।